हेलो एवरीवन, आई होप आप सभी सेफ होंगे, हेल्दी होंगे और अपनी नॉलेज को बढ़ा रहे होंगे। मेरा नाम है Sandeep and welcome to Trick It. Actually दोस्तों, कल मैंने एक documentry देखी ऑन Netflix और documentry का नाम है 14 peaks nothing is impossible. और थोड़ा कॉन्टेक्स्ट आपको दे देता हूँ। वर्ल्ड में टोटल ऐसी सिर्फ 14 peaks हैं जो 8000 मीटर से ज़्यादा की हाइट है जिनकी, और इन 14 peaks को लोगों ने टाइम टू टाइम कॉन्कर करने की कोशिश की है, यानी कि समिट इन पे चढ़ने की कोशिश की है। और अभी तक टोटल 44 ऐसे लोग हैं जिन्होंने इनको समिट किया है। अगर पहले इंसान की बात करें तो उनका नाम आ, मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ, मुझे याद नहीं है। Reinhold Messner, he is an Italian और इन्होंने 16 इयर्स लिए थे इन सारी जो पीक्स थी उनको कॉन्कर करने में। इन्होंने 1970 में एक कैंपेन स्टार्ट किया था और 1986 में जाके ये कैंपेन खत्म हुआ था। तो total 16 years, can you imagine. और उसके बाद टाइम टू टाइम लोगों ने इस रिकॉर्ड को तोड़ा और फिर I think जो रिकॉर्ड था वो 8 ईयर्स का था, लेटेस्ट रिकॉर्ड जो था कि 8 साल में ये 14 peaks कॉन्कर की गई हैं। और उसके बाद एक अचानक से एक अलग ही पोटेंशियल का बंदा आता है जिनका नाम है Nirmal Purja. He is Nepal born naturalised British citizen I guess. और इन्होंने कहा कि ये 6 मंथ में ये पूरा चैलेंज करके दिखाएंगे और वही उसी चीज पे ये documentry बनी हुई है कि किस तरीके से उन्होंने ये टास्क अचीव किया। तो बहुत ही इंस्पायरिंग है, आपको देखनी चाहिए, बहुत मोटिवेशन आपको मिलेगा। और इस documentry को देखने के बाद मेरे दिमाग में ख्याल आया कि क्यों ना मैं आप लोगों के लिए एक वीडियो बनाऊं जिससे मैं आपको बता सकूं मैप के थ्रू कि ये जो 14 peaks हैं ये कहां पर लोकेटेड हैं, जिससे कि आपको आपके जनरल नॉलेज इंप्रूवमेंट हो और साथ ही मे बी आप लोगों के एग्जाम्स हो तो उसमें भी आपको हेल्प हो। तो I hope काफ़ी बातें हो गई और आज का वीडियो करते हैं स्टार्ट। दोस्तों शुरुआत करेंगे एक क्वेश्चन से। आपको कमेंट्स में मुझे बताना है कि माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाले पहले दो माउंटेनियर्स कौन थे। अब बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। दोस्तों ये है मैप, इसमें आप देख सकते हैं मेनली तीन कंट्रीज। आपको इस तरफ देखने को मिलेगा पाकिस्तान, यहाँ बीच में है इंडिया और ये रहा नेपाल, और इस रीजन में आपको तिब्बत देखने को मिलेगा। ये मैप हम इसीलिए देख रहे हैं क्योंकि हमको इसी रीजन में वो सारी की सारी 14 peaks देखने को मिलेंगी। तो हमें पता ही है कि ऊपर पड़ता है हमारा जम्मू कश्मीर और इसमें ये जो इतना रीजन है यहाँ पर हमें पता है कि पाकिस्तान का एडमिनिस्ट्रेशन चलता है और इसको हम कहते हैं पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड कश्मीर। और इस तरफ ये वाला जो रीजन है इतना, ये है अक्साई चीन का रीजन जो कि चाइना ने ऑक्यूपाई कर लिया था आफ्टर 1962 वॉर, तो इसको हम कहते हैं चाइनीज ऑक्यूपाइड कश्मीर। तो ये तो बात हो गई टेरिटरीज की। अब आ जाते हैं माउंटेन्स पर। तो दोस्तों आपको पता ही है कि हमें इस रीजन में, ये जो हमारा रीजन पड़ता है पूरा, जिसको मैं रेड कलर से बना रहा हूँ, तो इस माउंटेन रेंज को बोला जाता है ग्रेट हिमालयन माउंटेन रेंज। और इसके ऊपर की तरफ ये जो रीजन है यहाँ पर एक माउंटेन रेंज पड़ती है जिसको कहते हैं हम काराकोरम। तो काराकोरम रेंज को हम ट्रांस हिमालयन माउंटेन रेंज भी कहते हैं। तो काराकोरम रेंज में हमें देखने को मिलेंगी टोटल 4 peaks और एक पीक हमें इस रीजन में देखने को मिलेगी।
और बाकी की जो नौ पीक्स हैं वो हमें the great Himalayan mountain range जो है इसमें देखने को मिलेंगी। तो चलिए एक एक करके इन माउंटेन रेंज को देखना शुरू करते हैं। So the first mountain range in 14 mountain range में जो पहली 8000 मीटर वाली माउंटेन रेंज है उसका नाम है नंगा पर्वत। नंगा पर्वत की अगर आप हाइट देखेंगे तो ये है 8125 मीटर्स और ये यहाँ पर कश्मीर वाले रीजन में आपको देखने को मिलेगी इस जगह पर। अगर हाइट के टर्म्स में बात करें तो ये वर्ल्ड की नाइन्थ Highest peak है और नंगा पर्वत के बाद कश्मीर में ही हम इस रीजन में जाएंगे और मैंने आपको बताया था यहाँ पर पड़ती है आपकी एक रेंज जिसको बोलते हैं काराकोरम रेंज। तो काराकोरम रेंज में आपको यहाँ पर चार पीक्स देखने को मिलेंगी जो 8000 मीटर से ज़्यादा जिनकी हाइट है और इन माउंटेन रेंज को नाम दिया गया है K two, K three, K four और K five. Actually K one भी एग्जिस्ट करती है लेकिन आपने उसका नाम सुना नहीं होगा क्योंकि उसकी 8000 से कम हाइट है। और इनका जो नाम था एक्चुअली 1856 में थॉमस जॉर्ज मॉन्टगोमरी थे, वो एक ब्रिटिश इंजीनियर थे जो काम करते थे great trigonometric survey of India के लिए। तो उन्होंने इन पांच पीक्स को नाम दिया था K one, K two, K three, K four, K five. ये के जो है इसका मतलब है काराकोरम, क्योंकि ये काराकोरम रेंजेस में है। तो इसमें यहाँ पर सबसे पहले आपको देखने को मिलेगी के टू, और के टू जो है ये वर्ल्ड की सेकेंड Highest peak है आफ्टर माउंट एवरेस्ट। आपने एक नाम सुना होगा गॉडविन ऑस्टिन, तो वो के टू को ही बोला जाता है। और अगर इसकी हाइट की बात करें तो आप देख सकते हैं इसकी हाइट है 8611 मीटर्स। उसके बाद आपको देखने को मिलेगी के थ्री जिसका नाम है ब्रॉड पीक और इसकी हाइट है 8051। फिर आपको तीसरे नंबर पर देखने को मिलेगी गैशरब्रम टू और गैशरब्रम वन। तो इस रीजन में हमें टोटल पांच पीक्स देखने को मिली। अब देखते हैं बाकी की रेंजेस जो कि मेनली आपको नेपाल के आसपास देखने को मिलेंगी। तो सबसे पहले यहां पर आपको देखने को मिलेगी धौलागिरी। धौलागिरी को मैं धोनी से याद रखता था, एम एस धोनी जो हमारे क्रिकेटर हैं, तो उनका जर्सी नंबर जो है वो सेवन है। तो धौलागिरी जो है वो सेवेंथ Highest peak है वर्ल्ड की और इसकी हाइट है 8167 मीटर्स। उसके बाद आपको देखने को मिलेगी अन्नपूर्णा। और दोस्तों अन्नपूर्णा पीक जो है ये बहुत ही डिफिकल्ट पीक मानी जाती है। इस माउंटेन रेंज का highest fatality to summit ratio है वन इस टू थ्री का, यानी कि जो तीन लोग चढ़ रहे हैं तो उन पर एक इंसान की यहाँ पर मौत हो जाती है इस समिट को करते टाइम। तो ये कह सकते हैं कि सबसे डिफिकल्ट पीक है out of these 14 peaks. Annapurna जो है वो वर्ल्ड की टेंथ Highest peak है और इसको भी मैं सचिन तेंदुलकर की हेल्प से याद रखता था क्योंकि उनका जर्सी नंबर जो है वो टेन है और लोगों को हम रिस्पेक्ट से साउथ साइड में बोल देते हैं ना अन्ना, तो इस तरीके से भाई सचिन जो है वो एक रिस्पेक्टेड प्लेयर हैं, तो उनको इस तरीके से मैं याद रखता था। तो Annapurna is tenth highest peak of the world. उसके बाद नेक्स्ट है मानसलू, और मानसलू की हाइट है 8163 मीटर्स और ये एट्थ Highest peak है वर्ल्ड की। तो ये तीनों पीक तो जो है टोटली नेपाल में ही आपको देखने को मिलेंगी। तो जनरली आपको देखने को मिलेगा कि जो 14 peaks की सबमिट करते हैं तो वो सबसे पहले इन तीन माउंटेन रेंजेस से स्टार्ट करते हैं।
अब नेक्स्ट दो पीक्स जो हैं वो आपको यहाँ पर तिब्बत वाले रीजन में देखने को मिलेंगी और इन पीक्स को सबसे लास्ट में किया जाता है माउंटेनियर्स के द्वारा सबमिट, क्योंकि ये तिब्बत वाले रीजन में है और चाइनीज गवर्नमेंट से इस चीज़ के लिए परमिशन लेनी पड़ती है। तो इसमें पहली पीक जो आपको देखने को मिलेगी उसका नाम है शिशापंगमा और इसकी हाइट है 8127 और ये फोर्टीन्थ Highest peak है। तो इन 14 peaks में से सबसे कम हाइट इसी की है। उसके बाद एक और पीक आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी इस जगह पर, तो ये तिब्बत में है और साथ ही थोड़ा सा ये नेपाल में भी है और इसका नाम है चोयो और इसकी हाइट है 8188 मीटर्स और ये वर्ल्ड की सिक्स्थ Highest peak है। उसके बाद आपको देखने को मिलेगा माउंट एवरेस्ट, वर्ल्ड की हाईएस्ट पीक 8849 मीटर्स और इसकी लोकेशन की अगर आप बात करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा तिब्बतियन रीजन में भी है और नेपाल में भी है। एवरेस्ट की अगर बात करें तो नेपाली में इसको सागर मथा भी कहा जाता है और तिब्बतियन में इसको चोमोलुंगमा भी कहा जाता है। एवरेस्ट के ही पास आपको एक और पीक देखने को मिलती है जिसका नाम है लोत्से और लोत्से की हाइट है 8516 मीटर्स और ये वर्ल्ड की फोर्थ Highest peak है और ये भी आपको तिब्बत वाले रीजन में ही देखने को मिलेगी। लोत्से का मतलब तिब्बतियन में होता है साउथ पीक, तो तिब्बत का जो सदर्न मोस्ट रीजन है उसमें आपको ये पीक देखने को मिलती है, इसलिए इसका नाम लोत्से रखा गया है। और फिर उसके बाद आपको देखने को मिलेगी मकालू। मकालू की भी हाइट बहुत ज़्यादा है 8485 मीटर्स और ये फिफ्थ Highest peak है वर्ल्ड की और ये पीक आपको नेपाल और तिब्बत के रीजन में देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर हमने देखा चोयो, माउंट एवरेस्ट, लोत्से और मकालू और ये चारों माउंटेन रेंजेस नेपाल और तिब्बतियन जो रीजन है वो शेयर करते हैं। और उसके बाद आपको आखिरी माउंटेन रेंज यहाँ पे देखने को मिलेगी जिसका नाम है कंचनजंगा और ये इधर नेपाल और इस तरफ से इंडिया के द्वारा शेयर किया जाता है। इंडिया का जो सिक्किम स्टेट है वहाँ पर ये है। और कंचनजंगा की अगर हाइट देखें तो वह है 8586 मीटर्स। तो अगर टॉप फाइव हम देखें तो सबसे पहले आपको यहाँ पर माउंट एवरेस्ट देखने को मिलेगा। सेकंड हाईएस्ट आपको पता है कि इधर जाना पड़ेगा, उसके लिए आपको के टू। थर्ड की जब हम बात करते हैं तो वो कंचनजंगा हो गया आपका। फोर्थ नंबर पर आपका लोत्से हो गया। फिफ्थ नंबर पर मकालू। सिक्स्थ और सेवेंथ की भी बात कर लेते हैं। सिक्स्थ नंबर पे आपका आ गया चोयो और सेवेंथ नंबर पर धोनी से जो हमने याद किया था धौलागिरी और टेंथ नंबर पर अन्ना के नाम से हमने याद किया था अन्नपूर्णा, तो इसको भी आप याद रख सकते हैं। और फोर्टीन्थ नंबर पर भी हमने एक देखा था जिसका नाम था शिशापंगमा, जो कि तिब्बत में पड़ता है। और इसी के साथ ये वीडियो होता है कंप्लीट। I hope ये वीडियो देखने के बाद आपकी लाइफ में डेफिनेटली कुछ वैल्यू एडिशन हुआ होगा और इन पीक्स के बारे में आपको पता चला होगा। एंड I wish कि ये वीडियो ये वीडियो तो नहीं, डेफिनेटली वो documentry देखने के बाद काफ़ी लोग इंस्पायर हों और हमें कोई एक नया माउंटेनियर मिले जो ये सारी की सारी 14 peaks को कॉन्कर करे। तो एंड करते हैं आज का वीडियो और मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में जो कि आएगी संडे को। तब तक अपनी नॉलेज को बढ़ाते रहिए और अपनी हेल्थ का ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।